बेटे की शादी से पहले समधन को दिल दे बैठा समधी, सोला बच्चे छोड़कर उडगए प्रेम के बूढ़े पंची। बेटे और बेटी का रिष्टा तय होने के बीच एक समधी और समधन में इश्क हो गया। दोनों के जजबाद बेकाबू हो गया। रिष्टे नाते और समाज की परवाद छोड़कर एक दिन दोनों रफूचकर हो गया। दिलचस्क बात ये है कि समधी दस बच्चों का बाप है और समधन के छे बच्चे हैं। मामला गंज डुड़वारा कोतबाली छेतर के गाउं का है। इससे भी बड़ी बात ये है कि लड़का और लड़की दोनों के पिता पिछले करीब 28 साल से दोस्त है। लड़के के पिता का नाम शकील है जो अपनी समधन को लेकर फरार हु दोस्त के घर में बेटी भी खुश रहेगी ये सोच कर लड़की के पिता खुश हुए। लेकिन 28 साल की जान पहचान के बावजूद वे शकील की फितरत को समझने में गच्चा खा गया। शकील की नजर गंदी थी और वो अपनी दोस्त की बीबी पर फिदा था। बेटे क रिष्टा तै करने के बहाने वे दोस्त की बीबी के और नज़्दीक पहुँच गया। महिला के जज़बात भखाये और एक दिन उसे लेकर फरार हो गया। लड़की के पिता जोकी एक मजदूर हैं उनके बताविक पिछले 28 सालों से शकील का उनके घर आना जाना था। व से लड़की के पिता बीबी वापस पाने के लिए दर बदर भटक रहे हैं। नाते रिष्टेदारों से लेकर पुलिस तक की मदद मागी लेकिन दोनों का कोई सुराग नहीं लग रहा है। इसकी इस कहानी में धोका ये धोका है और इसलिए इसे सुनकर लोगों का पारा च कर ली गई है। छै बच्चों की मा और दस बच्चों के पिता के जवाँ इश्क की ये दास्तान एसपी के आफिस पहुंची तो उन्होंने इसकी चांश शुरू कर आई। उदर इस हैरत अंगेज प्रेम कहानी को सुनकर हर कोई है। दोनों एक ही गाउं के रहने वाले हैं स्पी अपणना रजत कौशिक ने इस मामले में इफायार दर्च करने के आदेश दिये हैं। इस तरह पुलिस ने अब पामले की जांश शुरू कर दी है। गंच नोडवारा कोतबाली के प्रभारी बिनोत कुमार बताते हैं कि पीडी समधी की तहरीद के आधार पर और कर दो कर दो कर दो का दो कर दो कर दो कर दो कि आदेश जगे जब पामले कि एक प्रभार बताते हैं।